छात्र एकता जिंदाबाद। जिंदाबाद जिंदाबाद।
ऐसी क्या मजबूरी है आपकी कि इस ठंड में आप यहाँ धरना दे रहे हैं? मम्मी पापा लोग क्या बोल रहे हैं कि बच्चे पढ़ाई लिखाई छोड़ के तुम क्या कर रही हो सर? तक कॉलेज के जो प्रशासन से और टीचर्स से आपको क्या रिस्पांस मिल रहा है? मान लीजिए कि सरकार या फिर प्रशासन अगले 10, 15, 20 दिन तक आपकी बात नहीं सुनता है, नहीं रिस्पॉन्स करता है, फिर आप लोग क्या करेंगे?
वाइस चांसलर रजिस्ट्रार, वो पिछले दो दिन से उन्हें पता है कि हम यहाँ बैठे हैं और हमारे सामने से वो यहाँ गुजर रहे हैं, लेकिन हमारी तरफ नज़र नहीं, ये सुध-बुध नहीं ले रहे हैं कि बच्चे क्यों बैठे हो। आज यहाँ पे दो तीन टीचर आते हैं और बच्चों से हम हमसे हाथापाई करते हैं कि उठो वरना यहाँ से यहाँ पे लात मार के मतलब जी।
तो बात हाथापाई तक पहुंच गई है, नौबत हाथापाई तक पहुंच गई है।
जी जी जी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं LTC NEWS और मैं हूं दीपक कुमार। दोस्तों, इस वक्त टाइम हो रहा है सात बज के दस मिनट और मैं मौजूद हूं Doon University में। ये समय ऐसा है जिस वक्त लोग आमतौर पर इस समय दफ्तर से घर जा रहे होते हैं, आम छात्रों का ये पढ़ने का समय है, लेकिन Doon University में इस ठंड में छात्र धरना करने को मजबूर हैं। जी हाँ दोस्तों, देहरादून की इस कड़ाके की ठंड में Doon University के छात्र बैठे हैं और तीन दिनों से बैठे हैं और अपनी कुछ मांगों को लेकर वो प्रशासन से और सरकार से मांग कर रहे हैं और गुहार लगा रहे हैं। हम उनसे बात करते हैं। मैं कैमरामैन से दरख्वास्त करूंगा कि आप दिखाइए ज़रा किस स्थिति में छात्र बैठे हैं इस ठंड के बीच। दोस्तों, देहरादून में मैं हूं और आपको मैं लाइव दिखा रहा हूं। इस वक्त सात बजे का समय है और ठंड कितनी है उसके बावजूद भी छात्र यहाँ पर बैठे हैं। इनसे जानते हैं आखिर इनकी क्या मजबूरी है जिसके कारण ये यहाँ बैठने को मजबूर हुए हैं और अपनी किन मांगों को लेकर यहाँ बैठे हैं। क्या नाम है आपका?
सत्येंद्र सिंह चौहान, मैं यहाँ पे पीएचडी का छात्र हूँ मैनेजमेंट डिपार्टमेंट से।
ठीक है, तो ऐसी क्या मजबूरी है आपकी कि इस ठंड में आप यहाँ धरना दे रहे हैं?
मजबूरी तो अब क्या बहुत सारी हैं यहाँ पे, कई टाइम से समय से चली आ रही है। जैसे कि क्या बोलते हैं, यहाँ पे यूनिवर्सिटी का यहाँ पे जितने भी इश्यूज़ हैं बच्चों के रिगार्डिंग, मेस के इश्यूज़ हो गए, एकेडमिक्स के, पढ़ाई जो मेन पर्पस होता है पढ़ाई का, वो ही क्लासेस ढंग से नहीं चल रही है। कितने बार हमने यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन में आके उस चीज़ का रिप्रेजेंटेशन दिया है, जो जो हमारे डिफरेंट डिफरेंट इश्यूज़ हैं। पर मुख्य तौर पे जो हमारी अभी मजबूरी पड़ गई है, जिसके लिए हम सड़क यहाँ पे क्या बोलते हैं आज इतनी रात को भी धरने पे बैठे हैं, ये गर्ल्स हॉल बॉयज़ हॉस्टल में दोनों टाइम दोनों हॉस्टलों में काफ़ी टाइम से मेस का इशू चल रहा था, जिसमें बच्चों को खाना ढंग से नहीं मिल रहा था, खाना में गंदगी पाई जा रही थी, इस तरीके के कई सारे इश्यूज आ रहे थे। इसके तहत बच्चों ने कई बार रात रात को यूनिवर्सिटी वीसी मैम के घर भी गए, सब उनको रिप्रेजेंटेशन भी दिया, ऑफिशियली रिप्रेजेंटेशन भी दिया अपना, लेकिन हर बार आश्वासन मिलके फिर उसके बाद कि हम इसे ठीक कर देंगे, आप दो दिन का टाइम दीजिए, आप एक हफ्ते का टाइम दीजिए। पर
तो अभी तक कॉलेज की जो प्रशासन से और टीचर्स से आपको क्या रिस्पांस मिल रहा है?
रिस्पांस की हम क्या बात, रिस्पांस की बात करें तो अभी भी आश्वासन मिल रहे थे, परंतु परसों जैसे हमारी रजिस्ट्रार ऑफिस में बात हुई थी, हमारी एक एक सुर में हमारी एक मांग अभी ये है कि जैसे जिस प्रकार सरकारी इंस्टीट्यूशन में टेंडर प्रोसेस से ये सारी मेस मेस वगैरह दी जाती हैं, जो जो टेंडर बिडिंग होती है उस प्रोसेस से दी जाती है, हम चाह रहे हैं उसी प्रोसेस को यहाँ फॉलो किया जाए।
हम्म। हम्म।
Doon University में मेरे को लाइक Doon University में मेरे को भी पाँच साल हो गए, लेकिन पहली बार मैंने सुना है यहाँ पे टेंडर प्रोसेस को बॉयकॉट करते हुए यहाँ पे सेल्फ हेल्प ग्रुप के नाम से वीसी वीसी मैम और जो भी हैं लोग यहाँ पे, उन्होंने अपने चहीतों को दिया है। और कितने कितने बार हम लोगों ने जब हमने ये डिमांड करी, जब बच्चों को खाना ढंग से नहीं मिल रहा, ये लोग नहीं चला पा रहे, ऐसा नहीं हमने समय भी दिया, तीन चार महीने तो ऑलरेडी इन इन सब लोगों को चला के हो चुके हैं। जब ये नहीं चला पा रहे तो बच्चों के लिए, जब बच्चे इस चीज़ से खुश नहीं है तो आप लोगों को दिक्कत क्या है इन्हें हटाने में? तो कहीं ना कहीं ये दर्शाता है कि ये इनको शह मिली हुई है इन एडमिनिस्ट्रेशन की, उसी वजह से। और इसके साथ साथ हमारे और भी मुद्दे हैं, जैसे अपॉइंटमेंट के लेकर रिगार्डिंग अपॉइंटमेंट में यह है कि पास्ट में जो यहाँ पे अभी परमानेंट अपॉइंटमेंट हुआ है, परमानेंट फैकल्टीज़ के अपॉइंटमेंट हुआ है, वो अपने आप में संदिग्ध है, जिसमें यूजीसी के यूजीसी के नॉर्म्स को बॉयकॉट किया गया है। जैसे यहाँ पे छः महीने का यूजीसी का नॉर्म होता है, कोई अगर पोस्ट आती है, दो हज़ार उन्नीस में हमारी पोस्ट आई थी, वो छः महीने के अंदर पोस्ट अगर फुलफिल नहीं हुई तो उसका फिर फ्रेश रिक्रूटमेंट निकालना पड़ता है। बट इन्होंने डेढ़ साल बाद उसी पोस्ट पे निकाली और गिनी चुनी पोस्टों पे सिर्फ फुलफिल करी।
तो एक लंबी लिस्ट है आपकी समस्याओं की और जिनको लेकर यहाँ बैठे हैं और लोगों से बात करते हैं।
लंबी लिस्ट है जी
तो अभी तक तीन दिनों का, तीन दिन आपको हो गए हैं, जहाँ तक मैं सही, तीन दिन हो गए आप लोगों को, और तीन दिन नहीं बल्कि तीन दिन तीन रात मैं कहूँगा, और इस ठंड में आप बैठे हैं, तो क्या कारण है ऐसी ऐसी क्या ज़रूरत है?
कारण तो सर सेम ही है, जैसे बड़े भैया ने बताया, हमारी हॉस्टल की समस्याएं हैं, मेस की समस्याएं हैं।
हम्म।
तीन बार हम वीसी मैम के पास जाके आ चुके हैं।
हम्म।
वीसी मैम ने आश्वासन दिया था कि वो हमारी मांगों को पूरा करेंगी, हमारी मेस की समस्याओं का निवारण करेंगी, लेकिन अभी तक समस्याओं का समाधान नहीं निकाला गया।
हम्म।
अभी भी हमारी ये परिस्थितियाँ हैं कि हॉस्टल के अंदर खाना सही नहीं मिलता है, एक एक रोटी के लिए एक एक बच्चे को दस दस मिनट तक वेट करना पड़ता है, उसके बाद जाके खाना मिल रहा है। हाइजीन की इतनी कमी है कि बच्चे बीमार पड़ रहे हैं, फूड पॉइजनिंग, यूरिन इन्फेक्शन जैसी समस्याएं करंट चल रही हैं हमारे बॉयज़ हॉस्टल के अंदर, गर्ल्स हॉस्टल के अंदर। और तो और आप ये लगा लीजिए कि इतना प्रोटेस्ट करने के बाद भी तीन दिन से लगातार प्रोटेस्ट चल रहा है, उसके बाद भी आज बॉयज़ हॉस्टल के अंदर पानी नहीं आ रहा है। ये तो प्रशासन के हाल हैं।
बॉयज़ हॉस्टल के अंदर पानी नहीं आ रहा, जो कि सबसे पहली ज़रूरत होती है एक इंसान की।
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, मैं ये जानना चाहूँगा कि सब दिन भर यहाँ पे बैठे हुए हैं, ये रास्ता जो मैं आपको, मैं दर्शकों को बता दूं दोस्तों, इस वक्त हम लाइव है Doon University से और यहाँ पे बच्चे ठंड में धरना दे रहे हैं। तो मैं ये कह रहा था कि जो ये रास-, रास्ता है ये एडमिन ब्लॉक है, मतलब मेन रास्ता है। कोई भी यहाँ अगर आएगा तो यहीं से होके जाएगा। सबसे पहले कोई बाहर से आएगा या, अ, वीसी आएंगे या टीचर्स आएंगे तो यहीं से होके जाते हैं, यहीं जाते, यहाँ जाते हैं, यहाँ अमूमन लोगों के काम पड़ते हैं, अकाउंट ऑफिस यहीं है, सब कुछ यहीं है। तो ये रास्ता जो आप जिसमें आप बैठे हैं, लोग यहाँ से आते जाते हैं, तो लोग क्या रिस्पॉन्स करते हैं देखकर आपको, या आपसे कुछ बात करने की कोशिश करते हैं, आपसे सवालात करते हैं, क्या रिस्पॉन्स करते हैं लोग?
रिस्पॉन्स तो देखिए हर किसी की सहानुभूति है, क्योंकि हर कोई समझता है छात्रों की जेन्युइन समस्या है वो वो चीज़। परंतु यहाँ के जो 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 मेन जो करता धरता है वाइस चांसलर रजिस्ट्रार, वो पिछले दो दिन से उन्हें पता है कि हम यहाँ बैठे हैं और हमारे सामने से वो यहाँ गुजर रहे हैं, लेकिन हमारी तरफ नज़र ये सुध-बुध नहीं ले रहे हैं कि बच्चे क्यों बैठे हो तुम्हारी।
अच्छा, दिन में वीसी आपको ऐसे क्रॉस करके गए,
हाँ, परसों दो सुबह तीन चार बार हमारे बगल से क्रॉस रजिस्ट्रार क्रॉस करते हुए गए। आज तो ये इतना हद पार कर, करी गई है एडमिनिस्ट्रेशन द्वारा। यहाँ पे जब हम शांतिपूर्वक धरना दे के स्तर पे बैठे हुए हैं, प्रॉपर सबको ज्ञापन दे के बैठे हुए हैं, उसके बाद आज यहाँ पे दो तीन टीचर आते हैं और बच्चों से हम हमसे हाथापाई करते हैं कि उठो वरना यहाँ से यहाँ पे लात मार के मतलब।
तो बात हाथापाई तक पहुंच गई है, नौबत हाथापाई तक पहुंच गई है।
जी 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 जी।
ऐसा ऐसा क्या हुआ, मैं जानना चाहूँगा कि ऐसा क्या हुआ कि
बेसिकली वो पहले हमारे पास आए कि आप लोग उठ जाइए, सेम चीज़ आश्वासन देने में, बट इस बार हमने कहा कि नहीं, हम जब तक हमें लिखित आश्वासन नहीं मिलता कि एक इस चीज़ को बहाल किया जाए और नए टेंडर प्रोसेस किया जाए, हमने वो चीज़ हमने डिमांड करी, जब तक हमें इसे लिखित आश्वासन नहीं मिलता हम यहाँ से नहीं उठेंगे। तो फिर उसके बाद जो चीफ प्रॉक्टर यहाँ पे हैं डॉक्टर एस एस सूथर, जो सेना डिपार्टमेंट, उनके ऊपर उनकी नियुक्ति पे खुद केस चल रहा है, खुद हाई कोर्ट से उनकी नियुक्ति पे क्या बोलते हैं क्वेश्चन मार्क हो, हो, हो चुका है। उसके बावजूद उसके बाद वो यहाँ पे आए और हमें कहते हैं कि उठ जाइए, लड़कियों को वो डराते हैं कि नहीं आपकी गर्ल्स हॉस्टल में कंप्लेन हो जाएगी, ये हो जाएगी। छात्रों को डराते हैं कि आप किस उससे बैठे हो यहाँ पे, यहाँ स्टूडेंट काउंसिल ने आज तीन दो साल से जब इलेक्शन नहीं हुए कहाँ से स्टूडेंट काउंसिल आ जाएगी कोविड के चक्कर में, फिर भी हम क्या अपनी बात नहीं रख सकते। तो इस तरीके से बच्चों को डराया जा रहा था।
आपने जिक्र किया, मैं बताना चाहूँगा कि आ, साथियों जो आप देख रहे हैं मुझे इस वक्त लाइव, यहाँ पे लड़कियाँ भी आ, बड़ी तादाद में बैठी हैं और ये रात का समय है और दिन रात ये बैठे हैं और ठंड हो रही है और उसके बावजूद भी इन, इनका इनका जो इनका जो निश्चय है उतना दृढ़ है कि वो यहाँ से हटने को तैयार नहीं है। उनसे भी हम बात करेंगे, उनसे भी जानेंगे उनकी समस्याएं क्या क्या हैं। आगे हम बढ़ते हैं और भी छात्र हमारे बीच हैं, उनसे बात करता हूँ। मान लीजिए कि सरकार या फिर प्रशासन अगले दस पंद्रह बीस दिन तक आपकी बात नहीं सुनता है, नहीं रिस्पॉन्स करता है, फिर आप लोग क्या करेंगे?
जैसे बैठे हैं अभी भी हम कंटिन्यू यही करने वाले हैं। हम यहाँ से हिलने वाले हैं जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होगी हमको यहाँ से हिलने वाले नहीं है।
नहीं होने वाले हैं,
नहीं, बिल्कुल नहीं हिलने वाले। जो हम चाहते हैं जब तक पूरा नहीं करेंगे हम कोई नहीं हिलने वाला है यहाँ से,
नहीं हिलने वाले, चाहे कुछ हो जाए, एक हफ्ता, दो हफ्ता, तीन हफ्ता,
चाहे कुछ भी हो जाए, चलेगा चलेगा, हम चलेंगे। हम जब तक हमारा जो ये है, जो हम जिसके लिए हम आप अभी तक बैठे हैं, जब तक वो पूरा नहीं होगा हम यहाँ से हिलने वाले नहीं हैं।
हाँ हाँ चलिए,
इस चीज़ पे मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा। आज देश में इतना बड़ा संदेश गया है, जबकि डेढ़ साल पूरा डेढ़ साल से चल रहा किसान आंदोलन, मोदी तक ने, जो प्राइम मिनिस्टर है उन तक ने स्वीकार किया, उन तक ने बड़प्पन दिखाया, तो ये एडमिनिस्ट्रेशन किस बात की वो लेके बैठे हुए हैं इस चीज़।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल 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 बिल्कुल। आज ये साबित ज़रूर हुआ है देश में लोकतंत्र की कितनी बड़ी ताकत है।
जी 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 जी।
और अगर आपका आपका अगर बिल्कुल
छात्र एकता जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। छात्र एकता जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद।
बिल्कुल, आज जो फैसला आया है उस फैसले से ये साबित हो जाता है, अगर आपका आंदोलन मजबूत है, आपके इरादे अगर मजबूत हैं, निडर हैं आप, तो बड़ी से बड़ी सरकार हो उसको आपके सामने नतमस्तक होना पड़ता है और अपने फैसले बदलने पड़ते हैं। तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बात की थी कि लड़कियां भी यहाँ पे मौजूद हैं और वक्त अभी सात बीस हो चुका है और रात का समय है, ठंड हो चुकी है। देहरादून पहाड़ों से घिरा हुआ क्षेत्र है, Doon University में पेड़ ही पेड़ है और ठंड कितनी है वो आप देख सकते हैं इनके हालात, जिस तरह से रजाई कंबल लेके सब छात्र बैठे हैं। मैं लड़कियों से बात करूंगा कि घर से आपको कैसा रिस्पांस मिल रहा है, एक कि आप ठंड में यहाँ बैठे हैं, इस आंदोलन में आप समर्थन दे रहे हैं, घर से क्या रिस्पांस आ रहा है? मम्मी पापा लोग क्या बोल रहे हैं कि बच्चे पढ़ाई लिखाई छोड़ के तुम क्या कर रहे हो? सब नहीं कह रहे हैं सर,
इस जो चल रहा है उसमें वो सपोर्ट कर रहे हैं।
सपोर्ट मिल रहा है पूरा?
जी।
ठीक है, तो क्या लगता है आपको, सुनेंगे आपकी बात प्रशासन और गवर्नमेंट आपकी बात सुनेगी?
हाँ, सुनेगी, क्योंकि जब तक ठीक नहीं होगा हम भी नहीं उठेंगे।
है सुनेगी? नहीं उठेंगे आप लोग। क्या क्या समस्याएं हैं आप, आप अपनी आपने अभी तक क्या क्या समस्याएं फेस करी है जिसको लेकर आप बैठे हैं यहाँ पे?
पहले अभी मेस की चल रही है जो खाना रोज़ एक ही मिलता है।
हम्म हम्म हम्म
दूसरा वॉशरूम की, पानी नहीं आता है ऊपर वाले फ्लोर पे, हमको थर्ड फ्लोर पे स्पेशली जाना पड़ता है पानी भरने, और आता भी नहीं है पानी, और लाइट भी जाती है।
अच्छा। हम्म हम्म
दूसरा लड़कियां बीमार हो रही है खाने से।
हम्म अच्छा, बीमार हो रही है खाने से।
सर फूड पॉइजनिंग होने लगता है।
एक सेकंड, मैं आप तक आता हूँ, आप अपनी बात रखिएगा। हम लोग लाइव चल रहे हैं इस वक्त और जो नए साथी हमसे जुड़ रहे हैं उन्हें बता दूं कि मैं Doon University में हूं दोस्तों, और लाइव हम दोनों अभी अभी हम लोग हैं और जान रहे हैं छात्रों से उनकी समस्याएं। जी, क्या कह रहे थे आप?
अ, सर जीने के लिए बहुत ही बेसिक नेसेसिटी होती है खाना और पानी।
जी।
पहली बात तो हम पानी पे आते हैं, फिल्टर्ड लगा हुआ है फिर भी वो फिल्टर्ड पानी नहीं होता।
हम्म
ठंडी है बट वो नॉर्मल पानी नहीं आता, वो ठंडा पानी आता है।
हम्म
दूसरा अगर वॉशरूम और बाथरूम की बात करें, एक एक हफ्ते हो जाते हैं पानी नहीं आता, बाल्टी लेकर हम इधर से उधर जाते हैं। बहुत बार कंप्लेन करी, वो कहते हैं टंकी में कुछ प्रॉब्लम है, इसमें कुछ प्रॉब्लम है, एक एक डेढ़ डेढ़ हफ्ता हो जाता है इन्हें पानी हॉस्टल में लाने में।
हम्म
दूसरा खाना, खाने से लड़कियों को फूड पॉइजनिंग भी हो रखी है, बहुत बार कंप्लेन हुई, कोई एक्शन नहीं लिया गया, इन्होंने कोई ऑफिशियल टेंडर पास नहीं किया।
हम्म
हमारी एक फ्रेंड है जिसे अनहाइजीन के वजह से, पानी ना आने वजह आने के वजह से, वॉशरूम गंदे होने के वजह से यूरिन इन्फेक्शन हो गया और वो काफ़ी दिन तक हॉस्पिटल में एडमिट थी।
हम्म ये सब समस्याएं आप ऊपर तक पहुंचा चुकी हैं, लेकिन फिर भी कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है।
ये चीज़ें एक को नहीं जी, फीस पूरी कोई रिस्पॉन्स नहीं हुई। ये बोलते टाइम टेकन प्रोसेस है। हम एक साल प्रॉपर फीस पूरी सबमिट हुई, आज भी जिम के इक्विपमेंट सही नहीं हुए।
हम्म हम्म
सब वैसे ही पड़े हैं। आज इन्होंने कहा कि ये टाइम टेकन प्रोसेस है। हमने आपको एक साल दिया, दो महीने दिए, छः महीने दिए, आपने कोई लीगल एक्शन नहीं लिया, तब आज हम यहाँ बैठे हैं। आज हम यहाँ बैठे हैं, आप वॉयलेंस कर रहे हैं। तीन दिन से हम पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे हैं, हमने कुछ नहीं किया। ऊपर कैमरा लगा है, सारी रिकॉर्डिंग है।
हम्म, हम्म।
आज उन्होंने वॉयलेंस किया सत्येंद्र भैया पे।
आप बता रहे हैं आज हाथापाई भी हुई। तो दोस्तों बहुत लंबी लिस्ट है बच्चों की और उनकी समस्याओं की, आप सब देख रहे हैं और मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसको शेयर कीजिए और जितना ज़्यादा हो सके आप लोगों तक पहुंचाइए ताकि लोगों को मालूम पड़े किस देश में छात्र आज किस स्थिति, स्थिति में है और अपनी मांगों के लिए उसे कितना कुछ झेलना पड़ता है, कितना कुछ करना पड़ता है।
हाँ जी।
आ, कल हम लाइव गए थे S J R P G college में और वहाँ पे भी छात्र बैठे हैं, वहाँ पे भी छात्र भूख हड़ताल पे बैठे हैं अपनी मांगों को लेकर। तो लोगों को मालूम पड़ना चाहिए कि इस देश में छात्र को अपनी ज़रूरी मांगों के लिए क्या कुछ करना पड़ता है। खैर मैं आपसे भी जानना चाहूँगा कि घर से कैसा रिस्पॉन्स आ रहा है?
सर घर वाले
घर वाले नहीं कह रहे हैं कि इतनी ठंड में तुम क्या पढ़ाई लिखाई छोड़ के वहाँ बैठे हो, कोविड चल रहा है, कोरोना चल रहा है।
नहीं, एक्चुअली ये ये जितनी प्रॉब्लम्स है ये काफ़ी टाइम से हम घर पे बोल रहे थे, वहाँ से एक्शन नहीं लिया गया, तब आज हम प्रोटेस्ट में हैं।
हम्म,
तो अल्टीमेटली घर वाले भी सपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि वहाँ से कुछ नहीं हुआ। पेरेंट्स ने यहाँ तक कि वार्डन तक को कॉल भी करा है, लेकिन कोई रिस्पॉन्स नहीं आया उसका, इसलिए घर से।
अच्छा, तो घर वालों का पूरा सपोर्ट है।
हाँ जी।
तो घर वालों का भी पूरा सपोर्ट मिल रहा है और बिल्कुल मिलना भी चाहिए। अपनी आ, बिल्कुल सामान्य ज़रूरतों के लिए, अपनी ज़रूरतों के लिए लोग बैठे हैं और दृढ़ निश्चय के साथ बैठे हैं। उम्मीद करते हैं कि सरकार या फिर प्रशासन इस पर रिस्पॉन्स करे और जल्द से जल्द इनकी समस्याओं का निवारण हो। आप देख रहे थे LTC NEWS, मैं हूं दीपक कुमार और कैमरे के पीछे मेरे साथी हैं बजरंगी, और देखते रहिए LTC NEWS। बहुत बहुत धन्यवाद। जय उत्तराखंड, जय हिंद।